दोस्तों, आज इस वीडियो में नेशनल पेंशन सिस्टम एनपीएस के बारे में जानने वाले हैं। PRAN Account कैसे ओपन करना है, एनपीएस का खाता कैसे खुलवाना है। एनएसडीएल की वेबसाइट पे जाएंगे, E N P S dot N S D L dot com पे रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है। यहाँ बहुत सारे ऑप्शंस हैं। यहाँ रजिस्ट्रेशन पर जैसे ही क्लिक करेंगे एक बहुत ही, अ, अच्छा सा एक, अ, फॉर्म ओपन हो जाएगा जिसको हम इजीली फिल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होने वाली। मेरी वीडियो को आप देख के आप इजीली कर लीजिए पैरेलली। अभी यहाँ पे इंडिविजुअल सब्सक्राइबर हैं, यहाँ पे कॉर्पोरेट सब्सक्राइबर है, आप कोई भी आम आदमी भी खुलवा सकता है या किसी कॉर्पोरेट कंपनी में काम करता है वो भी। अभी I am a corporate subscriber तो मैं कॉर्पोरेट पे क्लिक करूंगा, यहाँ citizen of India, then after register with Aadhaar. Definitely आप आधार के साथ ही जाइए, इजी रहेगा आपका। टायर वन ओनली, ये कॉर्पोरेट के लिए टायर वन है, अगर आप कॉर्पोरेट नहीं है तो बाकी सेलेक्ट कर सकते हैं। मैंने अपना कॉर्पोरेट सेलेक्ट कर लिया है, हेड ऑफिस, ब्रांच ऑफिस, और मैंने आधार के थ्रू इसको वेरीफाई करने वाला हूं, तो अपना आधार नंबर डाल दिया और प्रोसीड कर दिया। आधार का ओटीपी आ गया है, ओटीपी एंटर करते ही मेरी बेसिक डिटेल्स ऑटोमेटिकली इसने पिक कर ली है, कुछ भी मुझे मैनुअली डालना ही नहीं पड़ रहा है। मेरी नेम, मेरा एड्रेस, मेरी डिटेल ऑटोमेटिकली आ गई है सारी। अभी बस यहाँ पे मैंने पैन नंबर डाला और पैन नंबर डालने के बाद में मैं यहाँ पे सेव एंड प्रोसीड कंटिन्यू कर दूंगा। एक्नॉलेजमेंट नंबर जनरेट हो जाएगा PRAN Account के लिए मेरा, यानी कि NPS Account के लिए मेरा अकाउंट एक्नॉलेज हो जाएगा। बेसिक डिटेल्स आ गई है, अभी फर्दर प्रोसीड करेंगे। देखिए एक्नॉलेजमेंट नंबर आ गया है, नेम ऑफ सब्सक्राइबर आ गया, अभी इसको अकाउंट को वेरीफाई करेंगे मोबाइल नंबर ओटीपी के through and mail ID OTP के थ्रू। वैलिड मेल आईडी और आपके पास फ़ोन नंबर होना चाहिए, दोनों पे एक मैसेज आएगा, मेल पे भी आएगा, फ़ोन पे भी आएगा, दोनों आप डाल दीजिए और आपकी ईमेल और फ़ोन नंबर दोनों वेरीफाई हो जाएंगे। देखिए अभी वेरीफाइड आ गया है। इसके बाद आपकी एड्रेस दिखा रहा है, कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस और परमानेंट एड्रेस आप डिफरेंट डिफरेंट सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर डिफरेंट है तो एक ही है तो आप दोनों एक ही कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। ये सारा एड्रेस ऑटोमेटिकली इसने आधार बेस उठाया हुआ है, कुछ डिटेल्स में गैप है तो आप यहाँ से एडिट नहीं कर सकते। सेव एंड प्रोसीड करेंगे। यहाँ पर आपको स्कीम के लिए प्रेफरेंस के लिए मांग रहा है कौन से बैंक के साथ आपको जाना है। यहाँ पे ऑप्शंस रहते हैं। अभी मैंने एचडीएफसी बैंक के साथ सेलेक्ट किया। आपको ऑटो सेलेक्ट करना है, आपके जो इन्वेस्टमेंट ऑप्शन है या एक्टिव। एक्टिव में आप अपना चॉइस से रह सकते हैं, कुछ भी सेलेक्ट कर सकते हैं। अभी यहाँ मैंने ऑटो किया है, ऑटोमेटिकली रहेगा। एग्रेसिव, मॉडरेट, कंजर्वेटिव, तीन तरह के मोड रहते हैं। मैं आपको तीनों को प्रेफर करूंगा कि आप मॉडरेट मोड सेलेक्ट करें। Always go for the moderate mode. ज़्यादा डिटेल आप पढ़ सकते हैं गूगल पर। मॉडरेट को सेलेक्ट कर दिया। बेसिक डिटेल्स को यहाँ से चेक कर लीजिए, कोई गैप है तो देख लीजिए, अदरवाइज सेव एंड प्रोसीड कर दीजिए। यहाँ पे स्कैंड पैन कार्ड लगाना है, पीडीएफ लगा सकते हैं, जेपीजी इमेज लगा सकते हैं। इसके अलावा आपको कैंसिल्ड चेक लगाना है, जिस जो भी आपका अकाउंट है आपको उसका एक कोई भी चेक लीजिए, उस पर कैंसिल लिखिए, उसको स्कैन कीजिए, वो अपलोड कर दीजिए। जेपीजी या पीडीएफ हो सकती है, फोर के बी से दो एम बी तक की फाइल होनी चाहिए। इन दोनों में से आप कोई भी अपलोड कर सकते हैं। अभी इसके बाद अगर हम बात करें, जैसे अटैचमेंट आपका हो जाएगा, अटैचमेंट होने के बाद में कुछ और अपलोड करने पड़ेंगे, जैसे आपकी फोटोग्राफ हो गई, आपका सिग्नेचर हो गई, उसको फर्दर अटैच करेंगे इसको प्रोसीड करने के बाद में, तो वो आप प्रिपेयर कर लीजिए, अपनी फ़ोटो को स्कैन करके रख लीजिए। आपने आधार बेस आपकी अपडेट है तो ऑटोमेटिकली भी आ जाएगी। जैसे मेरी देखिए जैसे ही हमने क्लिक किया, आधार बेस मेरी फ़ोटो ऑटोमेटिकली आ रही है, मुझे कोई अपलोड नहीं करना पड़ रहा है। यहाँ पे मुझे सिग्नेचर ज़रूर अपलोड करना है। साइज़ देख लीजिए सिग्नेचर का, फोर के बी से फाइव एम बी के बीच की फाइल होनी चाहिए सिग्नेचर के लिए। फ़ोटो के लिए कुछ नहीं करना क्योंकि ऑटोमेटिकली आ गया। मैंने अपना सिग्नेचर अपलोड कर दिया है और अब हम इसको सेव और कंफर्म कर देंगे। इसको मैंने कंफर्म कर दिया फॉर्म को। सारी डिटेल्स मुझे फिर से शो कर रहा है कि एक बार चेक कर लीजिए, नेम, एड्रेस, आपका एवरीथिंग। आपको कोई डाउट है, चेंज करना है तो अभी आप कर सकते हैं। यहाँ पर नेम एंड फैमिली डिटेल्स मैं चेक कर रहा हूँ, इसको मैं कंफर्म करूँगा। देन आफ्टर जो फर्दर मेरी नॉमिनी डिटेल्स है उनको भी हम वेरीफाई करेंगे एक बार। यहाँ पे आप देख सकते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट करते जा रहे हैं, मतलब जितने स्टेप अभी तक हमने किए हैं उनको रीवेरीफाई करने के लिए बोल रहा है ये। अभी कितना अमाउंट कंट्रीब्यूट करना है यहाँ से हम सेलेक्ट कर सकते हैं। इनिशियल फर्स्ट टाइम में मैं पाँच सौ रुपये कर रहा हूँ तो पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार, डिपेंड्स ऑन मी। साल भर में पचास हज़ार रुपये तक कर सकते हैं। फाइव हंड्रेड रुपीज़ का कंट्रीब्यूशन दे रहा हूँ मैं, टायर वन के लिए सेलेक्ट किया, टायर टू में आएगा ही नहीं क्योंकि मैंने टायर वन किया था। कंफर्म करेंगे पेमेंट को। ऑनलाइन मोड से आप debit, credit card, net banking किसी भी मोड से आप पेमेंट कर सकते हैं फाइव हंड्रेड रुपीज़ का। यहाँ से डिक्लेरेशन जितनी भी इनको टिक आउट कर देंगे। Declaration authorization by all subscriber, declaration under the prevention of money laundering. Next नीचे आपका आ रहा है कि मैं I want annual transaction statement in email only या फिजिकल चाहिए। इसको मैं ईमेल कर देता हूँ क्योंकि अननेसेसरी वेस्टेज नहीं करना। प्राण कार्ड आपको कह रहा है कि वेलकम किट ईमेल पे चाहिए, दैट्स इट, अट्ठारह रुपये लगेंगे। या आपको PRAN card physically welcome kit चाहिए थर्टी फाइव रुपीज़, या आपको कंप्लीट फिजिकल किट चाहिए। मैंने ये सेलेक्ट कर लिया क्योंकि वन टाइम मैं चाहता हूँ कि मेरा प्राण किट, वेलकम किट सब फिजिकली मेरे एड्रेस पे आ जाए ताकि रिकॉर्ड्स में रखी रहे। तो इसको आप ठीक कर लीजिए, ज़्यादा अमाउंट नहीं है, फोर्टी रुपीज़। एंड यहाँ से मेक पेमेंट पर क्लिक कर देंगे। मेक पेमेंट पर क्लिक करने के बाद में आपका सीधा गेटवे ऑफ पेमेंट पे लेके जाएगा। पेमेंट ट्रांजेक्शन कंप्लीट हो जाएगा आपका। उससे पहले आपको रिकन्फर्म करने के लिए कह रहा है, एडिट करना है तो डिटेल्स एडिट कर सकते हैं। Name, father name, date of birth, photo, signature आपका शो कर रहा है जो आपके PRAN Account पे भी रिफ्लेक्ट होगा। अगर आपको अभी भी डाउट लगता है तो यहाँ से एडिट कर सकते हैं। You will now be redirected to the payment gateway. यहाँ से आप फाइनल प्रोसीड करेंगे पेमेंट के लिए। Payment is the last option. उससे पहले आपका सारे ऑप्शंस ओपन रहते हैं एडिट करने के। अब तक चाहें तो आप एडिट कर सकते थे। अभी आप जैसे ही पेमेंट कर देंगे फाइव हंड्रेड रुपीज़ का आपका, देन आफ्टर आप पेमेंट प्रोसीड नहीं कर पाएंगे। यहाँ से मैंने अपने जो भी कार्ड डिटेल से, नेट बैंकिंग से, जैसे आप चाहें पेमेंट प्रोसीड कर सकते हैं। पेमेंट करने के बाद में आपका कंफर्म हो जाएगा आपका सब्सक्रिप्शन, एक प्राण नंबर जनरेट होगा, वो आप अपने एम्प्लॉयर से शेयर कर सकते हैं, अपने पास रख सकते हैं और आप जब भी उसमें चाहे कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। और ओटीपी मांग रहा है लास्ट में आपका सबमिशन के लिए, ई वेरीफाई करने के लिए। ये हो गया ई वेरीफाई, ओके कंफर्म होने के बाद में आप डाउनलोड कर सकते हैं। ईमेल आईडी और मोबाइल ओटीपी दोनों मांग रहा है, दोनों पे आपका आ जाएगा, दोनों ईमेल पे और अपना फ़ोन नंबर पे चेक कर लीजिए। ओटीपी को यहाँ डाल के अकाउंट को ई साइन कर दीजिए, ई वेरीफाई कर दीजिए। यस, ई वेरिफिकेशन के बाद में आपका अकाउंट जनरेट हो जाएगा, PRAN नंबर जनरेट हो जाएगा। और PRAN नंबर जनरेट होने के बाद में PRAN नंबर को आप यूज़ कर सकते हैं फर्दर ट्रांजेक्शन्स के लिए, नेशनल पेंशन स्कीम में, एनपीएस में सेविंग्स के लिए, और अपने एम्प्लॉयर से भी शेयर करना होता है आपका PRAN Account नंबर। सो यहाँ पे जाके हम डाउनलोड कर सकते हैं system generated subscriber registration form जो अभी हमने सबमिट किया है सारा, वो डाउनलोड हो जाएगा। क्लिक करना चाहें तो अभी डाउनलोड हमने कर लिया, यहाँ पे करके से देख सकते हैं। फिर भी कोई डाउट हो तो मेरे को कमेंट करके बताइए। I hope कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। PRAN Account खोलने से रिलेटेड, NPS Account ओपन से रिलेटेड ये वीडियो था। अच्छा लगे तो वीडियो को शेयर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच।